Dear students, welcome back to my channel. आज हम एक नॉवल डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका टाइटल है the vendor of sweets. R K Narayan ने लिखा है। सबसे पहले हम इसके की फैक्ट्स देखेंगे, उसके बाद इसकी themes डिस्कस करेंगे, फिर Characters और फिर समरी की तरफ चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। टाइटल है the vendor of sweets. Writer R K Narayan है। ये एक बाप और बेटे की कहानी है। दोनों की अलग अलग सोच है। बाप पुरानी सोच रखता है, बेटा जो है वो लेटेस्ट और मॉडर्न वेज को अपनाना चाहता है, और बाप जो है वो vendor of sweets है, मतलब स्वीट्स बेचने वाला है, और फिर बाद में ये अपनी एक शॉप बना लेता है। फिर ये चाहता है कि इसका बेटा भी इसके साथ मिलके काम करे, लेकिन इसका बेटा ये काम करने पे अग्री नहीं होता। तो इस वजह से अब इसका जो टाइटल है वो फादर के प्रोफेशन पर रखा गया। ये नॉवल 1967 में पब्लिश हुआ और लिटरेरी पीरियड था पोस्ट कॉलोनियलिज्म का। आपको पता है कॉलोनियलिज्म का एंड 1947 में हुआ, जब ब्रिटिश राज खत्म हो गया तो उसके बाद का जो पीरियड था वो पोस्ट कॉलोनियलिज्म का था, मतलब कॉलोनियलिज्म के बाद का पीरियड। जॉनरा नॉवेल है और ये नॉवेल English में लिखा गया था, बाद में इसे हिंदी में ट्रांसलेट किया था महिंद्रा कुलश्रेष्ठ ने। इस नॉवेल की सेटिंग क्या है? Malgudi, a fictional town in southern India. ठीक है, सदर्न इंडिया में ये एक फिक्शनल टाउन है, यानी फर्जी टाउन बनाया हुआ है जिसका नाम है Malgudi. Adaptations, the novel was produced into Mithaiwala, part of the Hindi TV series Malgudi Days, and was subsequently dubbed into English. 1986 में मालगुडी डेज के नाम से हिंदी टीवी सीरीज स्टार्ट हुई थी, जिसकी फाइनल एपिसोड जो है वो 2006 में आई। तो इसमें डिफरेंट एपिसोड्स होती थी और इसमें R. K. Narayan की डिफरेंट स्टोरीज दिखाई जाती थी। उसमें मिठाई वाला के नाम से इस नॉवल को एक एपिसोड में पब्लिश किया गया था और इन सीरीज में जितने भी स्टोरीज दिखाई जाती थी वो दोनों लैंग्वेजेस में होती थी, हिंदी और English. अब हम नॉवल के इंपॉर्टेंट Characters देखते हैं। फर्स्ट कैरेक्टर है जगन। ये प्रोटैगोनिस्ट है। जब नॉवल स्टार्ट होता है तो उस टाइम पर इसकी एज 55 इयर्स है और ये बहुत स्ट्रिक्ट किस्म का हिंदू है, अपने रिलीजन को बहुत अच्छे से फॉलो करता है और अपनी यंग एज में ये गांधी का फॉलोअर था, उनकी हर कही हुई बात को फॉलो करता था और उनके कहने पे इसने इंडिपेंडेंस के टाइम पर जो भी स्ट्रगल थी उसमें भी इसने बहुत दिल लगाकर पार्टिसिपेट किया। इसकी वाइफ का नाम अंबिका है और जब नॉवल स्टार्ट होता है तो उस टाइम पर उसकी डेथ हो चुकी है और ये बाय प्रोफेशन स्वीट वेंडर है।
अब इस टाइम पर इसकी सदर्न इंडिया में स्वीट्स की एक शॉप है और अगर हम इसकी बाय नेचर बात करें तो ये कोई बहुत ज़्यादा ब्रेव किस्म का आदमी नहीं है, थोड़ा सा टिमिड सा है, यानी डरपोक सा है। और उसके अलावा ना ये वेल्दी है और ना ही गरीब है, ठीक है, मीडियोकर है, ना तो अमीर है और ना ही गरीब है। और उसके अलावा ये अपने रिलीजन के लिए बहुत ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स है, पुराने ख्यालात का मालिक है, पुरानी सोच रखता है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये हर किसी के साथ लड़ता फिरे, यानी पीसफुल किस्म का आदमी है। सेकंड कैरेक्टर है माली। ये जगन का बेटा है। जगन का सिर्फ एक ही बेटा होता है, तो इसका नाम है माली। और ये बहुत एम्बिशियस किस्म का यंग मैन है। ये थोड़ा समझदार है, एनर्जेटिक है, नई सोच रखता है, नए ख्यालात रखता है और ये समझता है कि जो एजुकेशनल सिस्टम है ये बिल्कुल ख़त्म है, बिल्कुल फजूल है और पढ़ने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये राइटर बनना चाहता है। फिर ये क्रिएटिव राइटिंग सीखने के लिए अमेरिका चला जाता है। उसके अलावा ये अपने फादर को ब्लेम करता है कि इसके फादर की वजह से इसकी मदर की डेथ हुई। अब इसकी क्या रीज़न है? इसकी रीज़न ये है कि जगन नेचुरोपैथी पे बिलीव रखता है और इसका यकीन है कि हम किसी भी बीमारी को नेचुरोपैथी के थ्रू उसका इलाज कर सकते हैं, यानी नेचुरोपैथी मीन्स मेडिसिन ना लेना, जड़ी बूटियों के जरिए इलाज करना। तो जगन जो है उसने अपनी इवन एक बुक भी लिखी, लेकिन उसको पब्लिश नहीं करवाया, बल्कि पब्लिशर के पास पड़ी रही और पब्लिश नहीं हो सकी। एम्बिका को ब्रेन ट्यूमर हुआ था और जगन ने नेचुरोपैथी के थ्रू ही उसका इलाज करने की कोशिश की, लेकिन वो इलाज कामयाब ना हो सका और इसकी वाइफ एम्बिका की डेथ होगी। तो इस वजह से माली अपने फादर को ब्लेम करता है कि उसके फादर की वजह से उसकी मदर की डेथ हुई है। थर्ड कैरेक्टर है ग्रेस। ये हाफ अमेरिकन और हाफ कोरियन गर्ल है। माली जब अमेरिका चला जाता है तो वहां पे जाके ये उसके साथ शादी कर लेता है। इसके बाद लास्ट कैरेक्टर है दी कजन। अब ये कजन कौन है? ये जगन का कजन है और ये जगन और माली के दरमियान कम्युनिकेशन का एक ब्रिज है, यानी ये दोनों के दरमियान कम्युनिकेशन का जरिया है, सोर्स है। बाप अपने बेटे के साथ फ्रैंक नहीं है, जो भी प्रॉब्लम होती है वो अपने कजन के साथ डिस्कस करता है और इसका जो कजन है वो आके माली के साथ डिस्कस करता है। ये जो कजन है ये प्रिटेंड करता है कि ये जगन के साथ बहुत ज्यादा सिंसियर है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली में ये हिपोक्रेट होता है और इसका पर्पस होता है कि वो जगन के बिजनेस को कंट्रोल करे। तो इस वजह से ये उसके साथ दोस्ती का बहाना करता है, यानी उसके साथ प्रिटेंड करता है कि इसकी बहुत अच्छी दोस्ती है, बहुत गहरी दोस्ती है। अब हम इस नॉवल की कुछ इंपॉर्टेंट themes देख लेते हैं। पहली थीम है ट्रेडिशन वर्सेस चेंज, ठीक है, यानी हमारे सोसाइटी में जो कुछ चलता आ रहा है और जो नई चीजें आ रही हैं उन दोनों के दरमियान में कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है, तो वो कॉन्फ्लिक्ट जो है वो हमें इस नॉवल में नजर आती है। उसके अलावा है कम्युनिकेशन वर्सेस फियर, East versus West, generation gap, parenting, wealth. तो जब आप समरी पढ़ लेंगे तब आपको ये सारी themes बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी। अब हम स्टार्ट करते हैं समरी। कहानी शुरू होती है इंडिया के एक छोटे से टाउन में जिसका नाम है मालगुड़ी। यहाँ पर जगन नाम का एक दरमियानी उम्र का शख्स रहता है जिसकी उम्र है 55 इयर्स। अब इसका एक दोस्त है जिसका नाम है कज़न। अब कज़न का नाम नहीं बताया गया। इसके साथ जगन की बहुत गहरी दोस्ती है। अब जगन अपने कज़न को बताता है कि मैंने साल्ट और शुगर दोनों को यूज़ करना छोड़ दिया है और उसके अलावा ये अपनी लाइफ के बारे में बताता है कि ये बहुत ही सिंपल लाइफ गुजारता है, हाथ के बने हुए कपड़े पहनता है क्योंकि ये गांधी जी का फॉलोअर है। 1947 में जब इंडिया बना तो उस टाइम पर इसने गांधी जी के साथ उनकी स्ट्रगल में बहुत ज़्यादा काम किया। उस टाइम पर ये यंग था। अब इसकी एज 55 इयर्स है और इसकी अपनी एक स्वीट्स शॉप है। अब अपने कज़न के साथ ये बहुत सी बातें करता है। दोनों के दरमियान अक्सर बहुत फिलोसॉफिकल किस्म की बातें होती हैं। जब नॉवल स्टार्ट होता है तो दोनों के दरमियान यही बातें चल रही होती हैं और ये डेली ऐसे ही करते थे। रात के टाइम पे या जब भी जगन अपने काम से फारिग हो जाता तो जगन और उसका कज़न ये दोनों दुकान से इकट्ठे निकलते और फिर बातें करते आते। रास्ते में फिर दोनों अपने अपने घर की तरफ अलग अलग चल पड़ते। जगन ने अपने घर में एक बॉक्स रखा हुआ है जिसमें वो अपना एक्स्ट्रा कैश को सेव करता है और इसकी वजह यह है कि वो टैक्स से बचने के लिए ये सब करता था। जगन जब अपने घर में आता है तो ये देखता है कि माली बहुत अपसेट होता है और चुपचाप परेशान सा फिर रहा होता है, लेकिन बाप और बेटे के दरमियान कम्युनिकेशन गैप इतना ज्यादा है कि वो फ्रेंकली अपने बेटे से पूछ ही नहीं पाता कि उसकी परेशानी की या उसकी टेंशन की क्या वजह है। तो अगले दिन जगन अपने दोस्त यानी अपने कज़न के साथ ही डिस्कस करता है कि माली इस तरह परेशान सा है। जगन के कहने पे कज़न माली से मिलता है और रीजन पूछता है। माली उसे बताता है कि वो स्कूल से और स्कूल वर्क से थक चुका है, तंग आ गया है और वो मजीद नहीं पढ़ना चाहता, बल्कि वो राइटर बनना चाहता है। उसी रात कज़न जगन के साथ मिलता है और उसे ये न्यूज़ देता है कि तुम्हारा बेटा अब राइटर बनना चाहता है, नॉवल लिखना चाहता है। तो ये जगन के लिए एक बहुत बड़ी न्यूज़ थी। अब कुछ टाइम के बाद जगन अपने बेटे से पूछता है कि क्या तुम्हें लिखने के लिए एक अच्छी सी टेबल की जरूरत है। इस पर माली हैरान हो जाता है क्योंकि उसने तो अपने फादर को बताया नहीं होता, उसने तो जस्ट कजन को बताया था कि वो राइटर बनना चाहता है, तो उसके फादर को कैसे पता चला। लेकिन जगन उसकी बात का जवाब नहीं देता, उसकी बात को गोल कर देता है। माली मजीद बताता है कि अब कुछ ही टाइम के बाद सितंबर के एंड में एक नॉवल राइटिंग का कंपटीशन होने वाला है और उस कंपटीशन में जो विन करेगा उसे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का प्राइस भी मिलेगा। तो कहता है कि अब ये दरमियान में जो कुछ मंथ्स रह गए हैं मैं इनमें एक अच्छा सा नॉवल लिखूंगा और मैं उस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करूंगा। सितंबर आकर चला जाता है और जगन को पता ही नहीं होता कि माली ने नॉवल लिखा भी है या नहीं, उसने कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट किया था या नहीं। तो अब वो दोबारा से अपने कज़न के साथ बात करता है और उसे कहता है कि पता नहीं अब माली क्या कर रहा है आजकल, तो उसका कज़न कहता है कि बेहतर यह है कि तुम अपने बेटे के साथ डायरेक्ट बात करो, कम्युनिकेशन करो, उससे पूछो कि वो क्या कर रहा है। लेकिन जगन अपने कज़न को फोर्स करता है कि वो माली से बात करे और उसे इन्फॉर्मेशन लेके दे कि माली आजकल क्या कर रहा है। कज़न माली के साथ बात करता है और फिर वो जगन को इन्फॉर्म करता है कि माली अब क्रिएटिव राइटिंग सीखने के लिए अमेरिका जाना चाहता है। और उसके अलावा वो ये भी बताता है कि माली ने जगन के बॉक्स में से पैसे भी चुराए हैं, यानी वो सीक्रेट बॉक्स जिसमें जगन अपने पैसे रखा करता था। माली ने अपने पासपोर्ट और प्लेन टिकट के लिए वहां से पैसे भी चुराए हैं। जगन को माली का अमेरिका जाने का आइडिया कुछ ज्यादा पसंद नहीं आता, लेकिन फिर भी वो उसे परमिशन दे देता है और माली अमेरिका चला जाता है। माली वहां पर तीन साल गुजारता है और इस ड्यूरेशन में वो लेटर्स लिखता रहता है अपने फादर को, और लेटर्स में वो अमेरिका के कल्चर के बारे में बातें करता है, लेकिन अपने बारे में उसने कभी कोई बात नहीं बताई होती। तीन साल गुजर जाते हैं, माली वापस आता है। उसे पिक करने के लिए जगन और कजन दोनों ट्रेन स्टेशन पर जाते हैं तो देखते हैं कि माली के साथ एक लड़की भी होती है। तो माली बताता है कि ये उसकी वाइफ ग्रेस है, ये कोरियन अमेरिकन है। जगन और कजन ग्रेस को देखकर शॉक रह जाते हैं क्योंकि कभी भी माली ने अपने लेटर्स में अपनी पर्सनल लाइफ या मैरिज के बारे में नहीं बताया होता। लेकिन फाइनली जगन उसको एक्सेप्ट कर लेता है और घर ले जाता है। अब कुछ दिन के बाद उसे पता चलता है कि जितने भी लेटर्स उसे अमेरिका से भेजे जाते थे वो माली नहीं लिखता था बल्कि ग्रेस लिखती थी। एक दिन माली जगन को बुलाता है और कहता है कि वो अपने फादर के साथ बिजनेस के बारे में कुछ बात करना चाहता है। अब उस टाइम पर माली ने सैंडल्स के साथ सॉक्स पहनी होती हैं और जगन सॉक्स को देखकर शॉक्ड रह जाता है क्योंकि वो ये समझता है कि सॉक्स पहनना अनहेल्दी है और ये वेस्टर्न कल्चर से रिलेट करता है, तो हमें सॉक्स नहीं पहननी चाहिए। अब माली जो है वो उसके साथ बिजनेस के बारे में बात करता है, लेकिन जगन का माइंड उसकी सॉक्स पर ही अटक जाता है, वो उसकी बात ही नहीं सुन पाता और फिर वहां से चला जाता है। जगन जब शॉप पर जाता है तो उसकी कजन के साथ बात होती है। कजन उससे पूछता है कि माली का अब बिजनेस के बारे में क्या प्लान है, तो जगन कहता है कि वो तो सुन ही नहीं पाया, समझ ही नहीं पाया। तो वो कजन को कहता है कि दोबारा से वो माली के साथ बात करे। कजन माली से पूछकर जगन को बताता है कि माली का अब प्लान स्टोरी राइटिंग मशीन को सेल करने का है। तो नेक्स्ट डे जगन माली से पूछता है कि ये मशीन किस तरीके से काम करती है। माली कहता है कि मैं तो ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेकिन फिर वो अपने फादर को बता देता है कि ये मशीन किस तरीके से वर्क करती है। अब जगन जो है ये बहस करता है माली के साथ कि इंडिया की जो ग्रेट एपिक्स हैं ये सबसे पहले ओरल फॉर्म में सामने आई। माली जगन की बात काट कर कहता है कि इंडिया को अब मॉडर्न कंट्रीज की आर्ट के साथ कंपैरिजन करने की और कम्पीट करने की जरूरत है। तो वो बताता है कि इस काम के लिए उसे फिफ्टी वन थाउजेंड डॉलर्स की जरूरत है ताकि वो अमेरिका में इन्वेस्टर्स के साथ बात कर सके। माली चाहता है कि जगन उसकी हेल्प करे, उसे काम के लिए पैसे दे, लेकिन जगन उसे पैसे नहीं देता बल्कि ग्रेस और माली से मिलने से अवॉइड करने लग जाता है।
अब इसी दौरान माली एक ग्रीन कलर की कार खरीद लेता है ताकि वो अपने बिजनेस के लिए आ जा सके, आसानी से ट्रैवल कर सके। तो अब ये चीज जो है ये अगेन जगन को नापसंद होती है। जगन माली को कहता है कि वो उसका स्वीट शॉप का जो बिजनेस है वहां पर आकर बैठे, उसके बिजनेस को चलाए, लेकिन माली उसे फौरन से इनकार कर देता है। इसी तरह कुछ टाइम गुजर जाता है। एक दिन दोबारा से माली जगन को कॉर्नर में ले जाता है और उससे पूछता है कि वो फाइनल बता दे कि वो स्टोरी राइटिंग मशीन के लिए पैसे देगा या नहीं। तो जगन कहता है कि अगर मैं पैसे ना दूं तो फिर क्या होगा। माली कहता है कि फिर ग्रेस वापस अमेरिका चली जाएगी क्योंकि बिजनेस के बगैर उसका यहाँ पर कोई काम नहीं है। जगन इस पर शॉक्ड रह जाता है और कहता है कि वाइफ को अपने हस्बैंड के साथ ही रहना चाहिए। इस पर माली गुस्से से उसे जवाब देता है कि ये सारी बातें आपके दौर की थी, हमारे दौर की ये बातें नहीं है। कुछ दिन के बाद ग्रेस जगन को बताती है कि माली चाहता है कि ग्रेस अमेरिका वापस चली जाए, इंडिया में ना रहे। और उसके अलावा वो ये भी बताती है कि उसकी माली के साथ कोई शादी नहीं हुई, बल्कि माली ने ये कहा था कि इंडिया जाने के बाद वो ग्रेस के साथ शादी कर लेगा। जगन ये बातें सुनकर बहुत ज्यादा शॉक्ड हो जाता है और बहुत ज्यादा डर भी जाता है। फौरन से वो अपनी शॉप पर जाता है और जब कजन आता है तो उसे बताता है कि माली और ग्रेस ने शादी नहीं की हुई, बगैर शादी के ये रह रहे हैं। उस पर जो कजन होता है वो कहता है कि इग्नोर कर दो, ये उनका मसला है। जगन को अपना आप बहुत अनक्लीन सा फील होने लगता है क्योंकि उसके नजदीक माली और ग्रेस एक दूसरे के साथ बगैर मैरिज के रह रहे हैं, तो ये बहुत ही गलत है। अब वो अपने डोर लॉक करके रखता है। कुछ दिन के बाद माली दोबारा जगन से पूछता है कि उसे उसके बिजनेस के लिए पैसे दे दे, लेकिन इस पर जगन कहता है कि वो पहले ग्रेस के साथ शादी करे। अब दोनों में दोबारा से झगड़ा हो जाता है, लड़ाई हो जाती है और माली कहता है कि जगन को यानी अपने फादर को कहता है कि उसे साइकियाट्रिस्ट की जरूरत है और फिर वो वहां से चला जाता है। माली के जाने के थोड़ी देर बाद ही कजन भागा भागा आता है और जगन को बताता है कि माली को पुलिस ने पकड़ लिया है क्योंकि उसकी गाड़ी में अल्कोहल था और इस वजह से अब उसको पुलिस पकड़ के ले गई है। अब उन्हें ट्रायल को फेस करना पड़ेगा और उसके लिए उन्हें डिफेंस की जरूरत है, पैसों की जरूरत है। जगन कजन को पैसे देता है कि माली की बेल करवा देना, लेकिन पहले कुछ टाइम ये जेल के अंदर ही रहे ताकि इसकी अकल ठिकाने आ जाए। और उसके अलावा वो कहता है कि ग्रेस को अमेरिका भेजने के लिए वो टिकट भी खरीद कर देगा अगर ग्रेस अमेरिका जाने के लिए विलिंग है तो। और वो कजन को कहता है कि वो उसका बिजनेस संभाले और जगन खुद एक रिलीजियस ट्रिप के लिए निकल जाता है और यहाँ पर स्टोरी एंड हो जाती है। तो ये थी नॉवल की कंप्लीट समरी। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। मेरी वीडियो को लाइक और शेयर भी आपने ज़रूर करना है। Thank you for watching.